क्या स्त्री को चरित्रहीन बनाने में पुरुष का हाथ होता है? क्या चरित्रहीनता का गुण जन्म से ही होता है? ये कहानी उन लोगों के लिए जो बात बात पर स्त्री को ही दोष देते हैं। बहुत ही रोचक कहानी है, वीडियो को पूरा जरूर देखें। एक बार महात्मा Buddha किसी गांव में गए। वहां एक स्त्री ने उनसे पूछा कि आप तो किसी राजकुमार की तरह दिखते हैं, आपने युवावस्था में गेरुआ वस्त्र क्यों धारण किया है? Buddha ने उत्तर दिया कि मैंने तीन प्रश्नों के हल ढूंढने के लिए संन्यास लिया है। Buddha ने कहा, हमारा शरीर युवा और आकर्षक है, लेकिन यह वृद्ध होगा, फिर बीमार होगा और अंत में यह मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। मुझे वृद्धावस्था, बीमारी और मृत्यु के कारण का ज्ञान प्राप्त करना है। Buddha की बात सुनकर स्त्री बहुत प्रभावित हो गई और उसने उन्हें भोजन के लिए आमंत्रित किया। जैसे ही ये बात गांव के लोगों को मालूम हुई तो सभी ने Buddha से कहा कि वे उस स्त्री के यहां न जाएं, क्योंकि वह स्त्री चरित्रहीन है। Buddha ने गांव के सरपंच से पूछा कि क्या ये बात सही है? सरपंच ने भी गांव के लोगों की बात में सहमति जताई। तब Buddha ने सरपंच का एक हाथ पकड़कर कहा कि अब ताली बजाकर दिखाओ। इस पर सरपंच ने कहा कि यह असंभव है, एक हाथ से ताली नहीं बज सकती। Buddha ने कहा कि ठीक इसी प्रकार कोई स्त्री अकेले ही चरित्रहीन नहीं हो सकती है। यदि इस गांव के पुरुष चरित्रहीन नहीं होते तो वह स्त्री भी चरित्रहीन नहीं होती। गांव के सभी पुरुष Buddha की ये बात सुनकर शर्मिंदा हो गए। इसलिए दोस्तों, किसी को बुरा बताने से पहले ये जरूर सोचें कि इसमें दोष किसका है, कहीं अपनी भागीदारी तो नहीं है इसमें। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।